नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का study and grow YouTube platform पर। इस वीडियो में हम शुरू करेंगे भारत की अर्थव्यवस्था के बारे में समझेंगे और जिस बार का जो RAS का जो सिलेबस है, RAS pre का स्पेसिफिकली बात करें तो इसमें काफ़ी थोड़ा बहुत बदलाव किया गया है, पर बहुत सारे टॉपिक पुराने ही हैं। पर पहले क्या है, टॉपिक जो थे इसमें उनका स्पष्टीकरण अच्छे से नहीं था, पर इस बार काफ़ी स्पष्टीकरण के साथ नया सिलेबस है जिसके बारे में हमको पढ़ना है। तो यहाँ पर हम बात करें इस सिलेबस को, तो यहाँ पर एक टॉपिक है जैसे ई कॉमर्स टॉपिक। तो ई कॉमर्स जो टॉपिक है इसमें जो महत्वपूर्ण चीज़ें रहेगी, जैसे अभी प्रेजेंट टाइम में बात करें तो इंटरनेट और प्रौद्योगिकी का जो युग है उसमें काफ़ी बदलाव हो रहा है। जैसे हम बात करें ऑनलाइन शॉपिंग्स ऐप की, फ्लिपकार्ट, अमेजन, मीशो, ठीक है, और बहुत सारे जो फूड आइटम्स से रिलेटेड स्विगी हो गया, जोमाटो हो गया, तो इन सब में ई कॉमर्स एक महत्वपूर्ण टॉपिक हो जाता है, जिस पे उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम जो है, उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम, उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम जो 2019 है, इसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे। इसके बारे में चर्चा करना इसलिए महत्वपूर्ण हो जाता है क्योंकि जो ये कंपनियां हैं जो व्यापार कर रही है भारत में, तो इन्होंने क्या है कि बहुत सारी चीज़ों पे जैसे बात करें कि क्योंकि इसमें पेमेंट ऑनलाइन होता है, तो कभी कुछ ग्राहक होते हैं जिनका पेमेंट फंस जाता था या फिर उन्होंने जो सामग्री ऑर्डर करी है वो ऑर्डर सामग्री के बिहाफ पर कुछ और उनके घर पे आ जाता था, और साथ में इसमें वापस बदलने की प्रक्रिया भी नहीं थी, एक्सचेंज की फैसिलिटी नहीं थी, और जो विज्ञापन थे उनके बिहाफ पर लोगों को मिसलीड किया जाता था। मिसलीड यानी भ्रामक जो विज्ञापन प्रचार किए जाते थे, जैसे डेली शॉप वगैरह पहले बहुत आते थे नापतोल वगैरह के, तो अभी इन पे कुछ हद तक लगाम लगाई गई है। और उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम में बदलाव इस प्रकार हुए कि जैसे अभी पहले क्या है कि शिकायत कहाँ पे करे, सबसे पहले कि मान लो किसी के साथ फ्रॉड हुआ है तो वो शिकायत कहाँ करेगा और क्या उसको सॉल्यूशन कितने दिनों में मिल जाएगा। तो अब क्या हो गया है कि जब भी कोई शिकायत करता है उसको एक मंथ के अंदर कंपनी को उसको सॉल्यूशन देना अनिवार्य होता है। और अब जो कार्रवाई होती है, जैसे मान लो कि एक अपन ने फ्लिपकार्ट या फिर कोई भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है जहाँ से अपन ने कुछ ऑर्डर किया, तो फ्लिपकार्ट तो क्या कर रहा है, फ्लिपकार्ट हो गया या फिर कोई भी साधन हो गया, वो क्या कर रहा है, एक साधन उपलब्ध करा रहा है। साधन उपलब्ध करा रहा है किसको, उत्पादनकर्ता को और विक्रेता को।
ठीक है। तो उत्पादककर्ता क्या करेगा, अपना प्रोडक्ट यहाँ पे से रखेगा और यहाँ से जो भी क्रेता है, जो भी बायर है, वो यहाँ पे जाएगा और चीज़ को ऑर्डर करके ख़रीद लेगा। फ्लिपकार्ट एक माध्यम की तरह कार्य कर रहा है। तो यहाँ पे जो उत्पादक है और विक्रेता है और साथ में जो सेवा प्रदाता है, इन तीनों पर कार्यवाही हो सकती है, क्योंकि अगर प्रोडक्ट नकली हुआ या ख़राब हुआ तो तीनों पर कार्यवाही की जा सकती है। ठीक है, 5 लाख तक का जुर्माना भी यहाँ पर जो है। अब बहुत सारी चीज़ें हैं कि इसमें जो ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म है इनमें काफ़ी जो हद तक चेंज है। जैसे अभी अपन बात करते हैं तो मिंत्रा पे आप यूज़ करो प्रोडक्ट, अगर आपको अच्छा नहीं लगा तो आप 7 दिन में उसको वापस रिटर्न कर सकते हैं। यूज़ करने का मतलब ट्राई करके अपन वापस भेज सकते हैं। तो ये जो ई कॉमर्स है एक इम्पोर्टेंट टॉपिक हो जाता है। साथ में हम देखें कि सब्सिडी जो टॉपिक है, हालांकि गवर्नमेंट पहले भी सब्सिडियां देती आ रही है। जैसे अपन <clears throat> रोज़गार गारंटी अधिनियम की बात करें, मनरेगा, जिसमें लोगों को 100 दिन का रोज़गार प्रदान किया जाता है, तो उसमें भी सब्सिडी, गैस सिलेंडर पर सब्सिडी गवर्नमेंट दे रही है। और उसके साथ ही जो अभी नई स्कीम है शहरी रोज़गार गारंटी अधिनियम, वहाँ पर भी सब्सिडी का प्रावधान है। तो ये सब्सिडी एक विस्तृत टॉपिक है जिसमें बहुत सारी योजनाओं को हमको देखना है। अब होता क्या है कि सब्सिडी का बेसिकली मतलब ये होता है कि जैसे मान लो कोई कंपनी है, मान लो ये एक फर्टिलाइज़र कंपनी है जो यूरिया का निर्माण करती है, मान लो ऐसा समझो इसको। अब इसने यूरिया का निर्माण किया और इसकी जो लागत आई एक बैग की, मतलब एक कट्टे की जो इसकी कीमत आई है, मान लो आई है 1000 रुपये। अब कोई गरीब किसान है, वो किसान इस पे ये खरीदने जाता है, तो ये खरीदने जब ये गया तो इसको ये जो लागत है इस लागत मूल्य से थोड़ा अधिक ही बेचेगा। मान लो लागत मूल्य 1000 रुपये, तो इसने कीमत तय की मान लो 1200 रुपये। तो 1200 रुपये में किसान को यूरिया मिल गया, पर इतना पैसा इसके पास है नहीं कि ये 1200 रुपये दे पाए। तो सरकार क्या करती है कि कुछ परसेंट सब्सिडी दे देती है। जैसे मान लो 500 रुपये सरकार क्या करेगी, किसान को वापस किसान के खाते में वापस कर देगी। तो इसको इस तरह से ये जो बैग है ये 700 रुपये का ही पड़ेगा। तो उर्वरक, इस प्रकार की जो सब्सिडी है इसको उर्वरक सब्सिडी कहा जाता है, क्योंकि उर्वरक पे ये सब्सिडी सरकार द्वारा प्रदान की जा रही है। और इससे रिलेटेड 2018 में क्वेश्चन भी था उर्वरक सब्सिडी से। तो उसके बाद एक और टॉपिक है PDS लोक वितरण प्रणाली या फिर सार्वजनिक वितरण प्रणाली, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम। अब पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम जो है, जैसे जो अनाज की उपलब्धता करवाई जाती है गाँव में, या फिर मैं भी ग्रामीण परिवेश से हूँ तो मैं भी काफ़ी बार गया हूँ, डीलर के पास गया हूँ लेने। तो ये जो जब मैं गांव में जाता हूँ तो जब <clears throat> स्थिति अच्छी नहीं थी तो हम जाते थे लेने। तो सार्वजनिक वितरण प्रणाली में क्या होता है कि वहाँ पर आप जाओ और आपका अगर नामांकन दर्ज है तो आपको जो निश्चित राशि है उसके हिसाब से गेहूं उपलब्ध करा दिए जाते हैं। मार्केट में जाओ तो 27 रुपये किलो गेहूं है और आप वहाँ जाओगे तो आपको 2 रुपये किलो या 5 रुपये किलो में गेहूं उपलब्ध करा दिया जाता है। तो ये जो सार्वजनिक वितरण प्रणाली है, अब इससे रिलेटेड समस्याएं क्या क्या हैं उनके बारे में हम देखेंगे। समस्याओं का क्या मतलब है कि जैसे मान लो कि जो फूड सिक्योरिटी एक्ट है जो 2013 में बनाया, उसके तहत क्या होता था कि जैसे सेंट्रल गवर्नमेंट क्या है भंडारण करती है, अनाज को खरीद के उसका भंडारण करती है। सेंटर किसको पहुंचाएगा? स्टेट को पहुंचाएगा। अब राज्य क्या करेगा, इनको वितरण की दुकानों तक पहुंचाएगा। और वितरण के जो डीलर होते हैं वो किससे डायरेक्ट संपर्क में रहेंगे, जो गांव के लोग हैं या फिर शहर के जो लोग हैं जहां पर वितरण की व्यवस्था है वहां पे संपर्क में रहेंगे। तो ये इतनी बड़ी जो चेन है, इस चेन में रिसाव होने की संभावना बहुत ज़्यादा रहती थी, कालाबाजारी की समस्या रहती है। तो वही चीज़ें हम यहाँ पे पीडीएस सिस्टम में जानने का प्रयास करेंगे। इसमें दो मॉडल है, एक तो राजस्थान मॉडल और छत्तीसगढ़ मॉडल, उसको भी हम समझेंगे। छत्तीसगढ़ मॉडल में जहाँ पे जीरो रिसाव प्राप्त किया गया, वहाँ पे क्या है कि वहाँ पे स्कीम इस तरह चलाई गई है कि जैसे वहाँ पर एक, जैसे हम देखें स्कूली बस को देखें तो उनका कलर अलग रहता है। जैसे स्कूल की बसें आप अच्छे स्कूलों में देखेंगे तो पीले कलर का या ऑरेंज, हल्का ऑरेंज कलर की बस रहती है, तो उससे हम पता चल जाता है कि स्कूल बस जा रही है। वैसे ही छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट ने क्या किया, जो बसें थी उनको पीला कलर करवा दिया। बस क्या बोल रहा हूँ, सॉरी, जो ट्रक है जिनमें माल जा रहा था उन पर पीला कलर करवा देते थे। तो जब वो ट्रक कहीं से गुजर रहा है तो सबको पता रहता था कि ये जो ट्रक है ये सार्वजनिक वितरण प्रणाली वाला ट्रक है, इसमें अनाज की उपलब्धता होगी। तो अब इसमें अच्छी बात यह है कि वो सबकी नज़र में एक तरह से आ जाता था, तो वहाँ पर काली बाजारी की समस्याएं ख़त्म हो जाती थी। तो जब वो ट्रक डीलर के पास पहुँचता था तो जैसे इसमें जीपीएस सिस्टम भी लगा होता है, तो जैसे वो डीलर के पास पहुँचेगा, जो वहाँ के उस डीलर के पंजीकृत जो लोग हैं उनके पास मोबाइल फ़ोन से मैसेज चला जाता था कि भाई यहाँ पर आप अनाज लेने आ सकते हो, मतलब अनाज की उपलब्धता सुनिश्चित कर दी गई है। तो ये मैसेज आते ही फिर वो लोग बाग में वितरण प्रणाली चालू। तो इस तरह से छत्तीसगढ़ का जो मॉडल है काफ़ी अच्छा है और उसके बारे में हम समझेंगे। उसी तरह राजस्थान मॉडल जो अन्नपूर्णा भंडार, अन्नपूर्णा भंडार का क्या मतलब है कि एक प्लेटफॉर्म, जैसे हम जाते हैं कि कोई मॉल में जाते हैं तो वहाँ पे सारी चीज़ें हमें एक ही जगह पर उपलब्ध हो जाती है। तो अन्नपूर्णा मॉडल में एक मॉल बनाया गया, एक राशन की बड़ी दुकान, विस्तृत दुकान बनाई गई, जहाँ पे आगे आप अपना जो गेहूँ है वो भी ले सकते हो और साथ में जो अन्य उत्पाद हैं, अन्य उत्पाद मतलब जैसे आपके घर की और सामग्री जैसे मसाला हुआ, अगरबत्ती हुई, घर के और भी सारी चीज़ें यहाँ पे उपलब्ध होती है, तो वो भी आप खरीद के ले जा सकते हो। तो ये एक अन्नपूर्णा भंडार, तो वहाँ पे राजस्थान मॉडल भी हम समझेंगे।
उसके साथ एक टॉपिक है mudraspiti. mudraspiti के बारे में समझेंगे और <clears throat> इसके साथ ही जोड़ के राजकोषीय नीति और मौद्रिक नीतियों को देखेंगे। अब एक और टॉपिक है स्टॉक एक्सचेंज और शेयर बाजार। तो स्टॉक एक्सचेंज अभी जैसे कोविड टाइम जो था, कोरोना का जो समय था, तो कोरोना समय में हुआ क्या कि लोग घर पे बैठे थे और काफ़ी चीज़ें इन्होंने क्या है कि सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के द्वारा नहीं सीखी। तो उनमें बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन्होंने इन्वेस्टमेंट का तरीका सीखा, शेयर बाज़ार में पैसा कैसे लगाएं, तो उससे जो ब्रोकर्स हैं उनके भी लाभ हुआ। और ब्रोकर्स जैसे हम यूट्यूब पे अगर कोई वीडियो भी देखते हैं तो बहुत सारे ऐप हमको सजेस्ट किए जाते हैं कि ये डाउनलोड करो, इससे इस तरह इन्वेस्ट होगा, SIP, mutual fund, तो ये सब इसमें हम समझेंगे। जैसे भारत में दो NSE और BSE जो है, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज और नेशनल स्टॉक एक्सचेंज, ये दो बाजार है जहाँ पर स्टॉक एक्सचेंज का कार्य किया जाता है और इनका नियंत्रण सेबी के हाथ में होता है। तो सिक्योरिटी और एक्सचेंज बोर्ड ऑफ इंडिया जो विनियामक संस्था है जो रेगुलेट करती है इस पूरे कारोबार को, तो उसके बारे में मैं विस्तृत से अध्ययन करने वाला हूँ। साथ में बजट निर्माण, इस बार का बजट इतना लंबा नहीं रहा पर चीज़ें बहुत सारी है उसमें, वो हम देखेंगे। जो भारत सरकार के जो 7 इंजन का जो कंसेप्ट है और नई नई जो वंदे भारत ट्रेनों का अभी उद्घाटन हो रहा है, तो उन हिसाब से बजट भी एक इम्पोर्टेंट चीज़ है। साथ में बैंकिंग, और बैंकिंग में एक मौद्रिक नीति, वो भी हम समझने वाले हैं। और पब्लिक फाइनेंस और जीएसटी। जीएसटी जो है RAS mains में एक टॉपिक है कर सुधार। तो कर सुधार में जब हम अप्रत्यक्ष कर सुधार की बात करेंगे तो उसके लिए जीएसटी एक महत्वपूर्ण टॉपिक हो जाता है। तो ये दोनों में ही मान के चलो कि प्री और मेंस दोनों में ही महत्वपूर्ण है। नेशनल इनकम और ये इकोनॉमिक डेवलपमेंट वगैरह के बारे में हम बात करने वाले हैं। साथ में देखें तो हालिया में सितंबर में मानव विकास सूचकांक की रिपोर्ट प्रकाशित हुई है, उसके बारे में भी हम देखेंगे। गरीबी और बेरोजगारी और इसकी जो फ्लैगशिप योजनाएं हैं उनके बारे में भी देखने वाले हैं। और ये टॉपिक भी RAS mains में भी है और प्री में भी है, तो ये भी एक इम्पोर्टेंट टॉपिक है। तो एक ये और कृषि और उद्योग, कृषि उद्योग और इससे रिलेटेड जो सामाजिक समस्याएं, मुद्दे जो भी हैं उनके बारे में भी अब चर्चा करेंगे। तो ये सब एक शॉर्ट एंड सिंपल इंट्रोडक्शन है हमारे जो सिलेबस का। अब हमेशा क्या है, सिलेबस को अपने दिमाग में रखना, क्यों? क्योंकि जैसे ही हम कोई भी खबर देखते हैं, हालिया खबर की बात करें तो जैसे हम आज हम पत्रिका पढ़ रहे हैं या फिर कोई भी हमें चीज़ पता चली, अगर वो economy से रिलेटेड है तो फटाफट हमको क्लिक करना चाहिए कि भाई ये चीज़ मेरे लिए महत्वपूर्ण हो सकती है। हाल ही में कुछ चेंज हुए, जैसे मॉनेटरी पॉलिसी में हम बात करें तो repo rate, reverse repo rate, marginal standing facility, ठीक है, बैंकों में क्या चेंज हो रहा है, वो सब बैंकिंग प्रणाली, ये सब हमसे रिलेटेड है। और जो अर्थव्यवस्था है काफ़ी व्यवहारिक सब्जेक्ट है, मतलब बिहेवियरल सब्जेक्ट है। अपन जैसे मान लो कि किस तरह से लेन देन हो रहा है इस अर्थव्यवस्था में, उसको समझने का इसमें प्रयास करेंगे। तो काफ़ी इजी है सब्जेक्ट और इसको अगर व्यवहारिक तौर पे हम समझेंगे तो काफ़ी आसान ये लगने लगेगा। अब शुरू करते हैं और जो हाल ही में रिपोर्ट आई है मानव विकास सूचकांक, इसके बारे में एक बार बात कर लेते हैं, फिर आगे हम आगे चीज़ों को देखेंगे। तो जो टॉपिक है वो है मानव विकास सूचकांक, human development index HDI। अब मानव विकास सूचकांक की बात करें तो क्या है कि मानव के विकास की सूचना ये हमको देता है और हर साल एक रिपोर्ट प्रकाशित की जाती है UNDP के द्वारा, यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम के द्वारा 1990 से रिपोर्ट प्रकाशित की जा रही है। अब इसमें कुछ आयामों को शामिल किया गया है। इसमें कौन कौन से आयाम हैं? तीन तरह के इसमें आयाम लिए गए हैं। उसके बिहाफ पर यह रिपोर्ट हर साल प्रस्तुत की जा रही है। केवल 2012 को छोड़ दें तो हर साल ये रिपोर्ट हमें प्रस्तुत की गई। तो 1990 के दशक से एक तो प्रस्तुत की जा रही है और साथ में जो ये यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम है, यहाँ पर दो अर्थशास्त्री एक का नाम आता है। एक तो पाकिस्तान के अर्थशास्त्री हैं महबूब उल हक और एक भारत के अर्थशास्त्री हैं ए सेन या अमर्त्य सेन, जिनको हम नाम देते हैं। तो इन दोनों ने ही इसकी शुरुआत की थी और इनके द्वारा ही सबसे पहले ये प्रस्तुत किया गया था। और जो हाल ही में रिपोर्ट आई है उसमें 132 रैंक है भारत की 193 देशों में। तो यहाँ पर हम बात करें तो <clears throat> पहली बार मानव विकास सूचकांक, मानव विकास सूचकांक 1990 में प्रस्तुत किया गया था। तब से हर साल, अपवाद कौन सा साल है? 2012 का, 2012 में प्रस्तुत नहीं हुई ये रिपोर्ट प्रकाशित की जाती है, प्रकाशित की जाती है। और प्रकाशित कौन करता है? UNDP, United Nation Development Programme, संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम द्वारा ये प्रस्तुत की जाती है। और UNDP में जो दो एक तो पाकिस्तानी अर्थशास्त्री का नाम आता है, पाकिस्तानी अर्थशास्त्री जिनका क्या नाम आता है? महबूब उल हक, और भारत के जो अर्थशास्त्री हैं जिनको 98 का नोबेल प्राइज़ भी मिला था, भारत के अर्थशास्त्री ए सेन या अमर्त्य सेन द्वारा प्रस्तुत की गई। तो दो नाम यहाँ पे महत्वपूर्ण हो जाते हैं, एक तो महबूब उल हक और जो दूसरा नाम है वो है ए सेन। किसके द्वारा प्रकाशित की जाती है? UNDP के द्वारा। सबसे पहले 1990 में ये प्रकाशित की गई। ठीक है, अब इसमें बात करें तो इसमें तीन आयाम होते हैं। कितने आयाम होते हैं? तीन आयाम। पहला आयाम की बात करें तो इसमें जो पहला आयाम लिया जाता है वो लिया जाता है education को या फिर साक्षरता को। किसको लिया जाता है? साक्षरता को यहाँ पे पहला आयाम लिया जाता है। उसके साथ दूसरा आयाम यहाँ पे लिया जाता है वो है जीवन प्रत्याशा या फिर लाइफ एक्सपेक्टेंसी, जीवन प्रत्याशा। और कौन सी जीवन प्रत्याशा? जन्म के समय जीवन प्रत्याशा। जीवन प्रत्याशा मतलब जीवन जीने की आशा, मतलब कोई व्यक्ति कितनी देर तक, कितने सालों तक जीवन जी सकता है, उसको जीवन प्रत्याशा बोलते हैं। और तीसरा जो इसमें आयाम है वो है ग्रोस सकल राष्ट्रीय आय, सकल राष्ट्रीय आय या फिर ग्रोस नेशनल इनकम, सकल राष्ट्रीय आय GNI। अब मानव का क्या है, विकास हो रहा है। मानव का विकास जो होगा उसके लिए हम बेसिक जो आधारभूत चीज़ें, एक तो साक्षरता हो गई, एक उसकी जीवन प्रत्याशा। जीवन प्रत्याशा किस बात पे डिपेंड करेगी कि कोई व्यक्ति कितना जीवन जी रहा है। अगर उसकी हेल्थ अच्छी रही, वो कुपोषण से मुक्त रहा, उससे अच्छा खाना मिला, और उसका जीवन स्तर किस प्रकार का है, तो ये सब किस में आ जाता है, एक जीवन स्तर को दिखाने में ये एक आयाम आ जाता है, जिसमें जीवन स्तर किसी भी व्यक्ति का दिखाया जाता है कि जीवन प्रत्याशा में सारे आयाम शामिल हो गए। और किसी राष्ट्र की सकल राष्ट्रीय आय कितनी है उसके हिसाब से ही उनकी जनता की जो लोग है प्रति व्यक्ति आय डिसाइड होती है। तो ये एक आय का माध्यम हो गया कि वो जो है उसके बिहाफ पर ये रिपोर्ट जारी की जाती है। तो अभी जो वर्तमान में जो रिपोर्ट जारी की गई उसमें चार संकेतक लिए गए, चार संकेतकों के आधार पर रिपोर्ट जारी की गई। तो अब यहाँ पर जो <clears throat> संकेतक लिए गए उनमें एक तो सिंपली सकल राष्ट्रीय आय का संकेतक था और एक जीवन प्रत्याशा का जो संकेतक था वो है। तो एक संकेतक तो हो गया जन्म के समय जीवन प्रत्याशा, एक संकेतक ये लिया गया। दूसरे संकेतक की बात करें तो जो सकल राष्ट्रीय आय है उसको संकेतक लिया गया, तो प्रति व्यक्ति सकल राष्ट्रीय आय, दो संकेतक ये हो गए। और तीसरा संकेतक लिया गया साक्षरता से। तो साक्षरता में भी दो तरह की इन्होंने आयाम कंसिडर किए, दो तरह के संकेत लिए। एक तो विद्यालयी शिक्षा है जो है, विद्यालयी शिक्षा, उसके औसत वर्ष मतलब कोई व्यक्ति जो सारे बच्चों को मिला के औसत कितने वर्षों तक विद्यालय में शिक्षा बच्चे लेते हैं। और एक और जो संकेतक है वो विद्यालय शिक्षा के अपेक्षित वर्ष। एक तो मीन ईयर्स हो गए, एवरेज ईयर्स हो गए, ठीक है, और एक एक्सपेक्टेड ईयर्स जो है कि कितने सालों तक अपेक्षा है किसी भी बच्चे के वहाँ पर साक्षरता लेने की। तो चार संकेतक हो गए, एक जन्म के समय जीवन प्रत्याशा, दूसरा प्रति व्यक्ति सकल राष्ट्रीय आय, तीसरा विद्यालय शिक्षा के औसत वर्ष और चौथा हो गया विद्यालय शिक्षा के अपेक्षित वर्ष। तो इन चार संकेतों पर इस बार रिपोर्ट प्रकाशित की गई। और ये चार संकेतक किससे निकले हैं? तीनों आयामों को ही लेकर चार संकेतक बनाए गए हैं। तो ये जो है ये रिपोर्ट जारी की गई है। अब इस रिपोर्ट के जो महत्वपूर्ण पॉइंट है वो हमको याद रखने हैं। जो आंकड़े हैं वो आंकड़े इस प्रकार है कि <clears throat> हमको एक चीज़ तो ये याद रखनी है कि भारत का जो इसमें नंबर है, भारत की रैंक 132 है। कितने देशों में? 191 देशों में। जब 2020 के लिए रिपोर्ट प्रकाशित की गई थी तो भारत की रैंक 130 थी। तो दो जो पॉइंट है उनमें कमी आई है, पहले 130 थी, अब और बेकार हो गई है 132। ठीक है, तो ये चीज़ हमको ध्यान रखनी है। अब इसमें गिरावट का कारण क्या माना जा सकता है कि इसमें गिरावट का कारण है कोरोना। जो कोरोना का दौर था तो वहाँ पर इसलिए यहाँ पर ये रिपोर्ट में गिरावट आई है। जो टॉप देश है, जो टॉप, यहाँ पे एक टेबल बना लेते हैं, एक तो टॉप कंट्रीज और एक लास्ट कंट्री की बात करें तो जो टॉप कंट्री है उसमें पहला नाम आता है स्विट्जरलैंड का, स्विट्जरलैंड।
दूसरा है Norway, Norway last time first पे था। तीसरा है आइसलैंड। तो ये टॉप 3 कंट्री हो गई। और जो लास्ट रैंक की 191 रैंक की वह है साउथ सूडान की। साउथ सूडान जो देश है वो लास्ट पे है। भारत की रैंक 132 हो गई। और भारत के साथ अगर पड़ोसी देशों की रैंक देखी जाए, पड़ोसी देशों की रैंक दी जाए तो एक तो पाकिस्तान की जो रैंक है वो महत्वपूर्ण हो जाती है। तो इसमें पाकिस्तान की जो रैंक है वो 161 है, ठीक है। श्रीलंका की रैंक की बात करें तो 73, जो कि भारत से काफ़ी आगे। और चीन की जो रैंक है वो 79 है। उसी तरह और भी देश जैसे भूटान की है तो 127, बांग्लादेश की 129, बांग्लादेश की 129। तो इस तरह से ये रिपोर्ट होगी। और नेपाल की 143, नेपाल की 143। तो ये भारत की रैंक 132, जो अभी सितंबर में ये रिपोर्ट प्रकाशित की गई है और वहीं के नवीनतम ये आंकड़े हैं। तो <clears throat> ये है। अब इसमें जो इम्पोर्टेंट चीज़ है, तो एक इम्पोर्टेंट चीज़ तो ये हो जाती है कि कितने संकेतक लिए गए थे इस बार। तो 4 संकेतक हैं, आयाम कितने हैं, 3 हैं, और तीनों आयामों के हिसाब से हर साल रिपोर्ट प्रकाशित होती है। संकेतक में बदलाव किया जा सकता है। और महबूब उल हक और ए सेन जो है, अमर्त्य सेन, इनके द्वारा सबसे पहले प्रस्तुत की गई, 1990 के दशक से की जा रही है। तो ये टॉपिक है मानव विकास सूचकांक, जिसमें अपन को ये सब चीज़ें देखी। तो ये हो गया मानव विकास सूचकांक। अब साथ में आगे बढ़ें तो आगे अपन अगला टॉपिक लेते हैं, mudraspiti को समझते हैं कि mudraspiti क्या है। तो टॉपिक रहेगा mudraspiti या फिर inflation, mudraspiti या फिर inflation. inflation की बात करें तो inflation जो है, inflation को अपन नॉर्मल चीज़ में समझे तो ये क्या है कि जैसे अपन, मेरे पास क्या है कि 100 रुपये है, ठीक है, 100 रुपये या फिर ऐसे समझो कि 20 रुपये है मेरे पास, और 20 रुपये में 5 केजी कोई भी सब्जी आती है, मान लो आलू आते हैं, 5 केजी आलू आते हैं, ठीक है। अब जैसे जैसे कुछ टाइम हुआ, 1 महीने, 2 महीने, 3 महीने, तो 20 रुपये में ही केवल 1 किलो आलू आ रहे हैं, 1 किलो आलू आ रहे हैं। तो यहाँ पर हो क्या रहा है, पैसा जो है उस पैसे की जो पहले शक्ति क्रय करने की शक्ति थी 5 किलो आलू को, अब उसकी क्रय करने की शक्ति हो गई 1 किलो आलू की। तो जब पैसे की क्रय करने की शक्ति में वृद्धि हो जाती है, जब सॉरी वृद्धि क्या, पैसे की क्रय करने की शक्ति में कमी आ जाती है, क्रय क्षमता उसकी कम हो जाती है, तो उसी को हम क्या बोलते हैं, मुद्रास्फीति बोलते हैं। तो ये तो शॉर्ट एग्जाम्पल सा हो गया कि भाई कि मुद्रास्फीति क्या है कि रुपए की क्रय करने की क्षमता को कमी को ही हम क्या बोलते हैं, मुद्रास्फीति। अब क्रय करने की जो क्षमता है उसमें जो है वो घटी कैसे, सबसे पहले बात यह आती है। तो वो इसलिए घटी क्योंकि यहाँ पर जो वस्तुओं के दाम हैं वो बढ़ गए। अब वस्तुओं के दाम बढ़ने को ही हम क्या बोलते हैं, सिंपल भाषा में मुद्रास्फीति कहा जाता है। तो मुद्रास्फीति का तात्पर्य किसी वस्तु के मूल्य में वृद्धि से है और इनकी कीमतों में जो वृद्धि होती है उसमें रुपए की क्रय करने की क्षमता क्या हो जाती है, कम हो जाती है। तो वही बिंदु हमको लिखना है। तो इसमें जो मुद्रास्फीति का जो टॉपिक रहेगा इसमें हम जिस प्रकार से चीज़ें लेके चलेंगे तो सबसे पहले इसके बारे में समझेंगे कि ये क्या है, जैसा कि हमने बात करी, और इसके कितने प्रकार की होती है, ठीक है। भारत के संदर्भ में इसके चीज़ों को समझेंगे, इसके कौन-कौन से कारण हैं और इनके रोकथाम, मतलब इसके रोकथाम क्या कह रहा हूँ, एकदम नियंत्रण के उपाय, नियंत्रण के उपाय क्या क्या हैं और इनका जो प्रभाव है जनता पर, जैसे निवेशकों पर इसका प्रभाव क्या है, किसानों पर किस प्रकार का प्रभाव पड़ता है, तो उन सब के बारे में, प्रभावों के बारे में। जैसे प्रभावों में भी हम एक तो इंसान की बचत पर क्या प्रभाव पड़ता है, दूसरा बात करें तो ऋणदाता पर और ऋणग्राही पर, वह ऋणग्राही या फिर ऋणी व्यक्ति पर क्या प्रभाव पड़ता है, तीसरा किसानों पर प्रभाव, किसानों पर प्रभाव, चौथा निवेश पर प्रभाव क्या पड़ता है, इन्वेस्टमेंट पे, ठीक है। और जो सैलरीड एम्प्लॉय है, सैलरीड एम्प्लॉय मतलब वेतन कर्मचारी है, वेतन भोगी कर्मचारी, उस पर इसका क्या प्रभाव पड़ता है। तो ये प्रभावों को देखेंगे और इसके साथ ही इसकी जो गणना है, गणना किस प्रकार की जाती है वो भी बात करेंगे। और साथ में जो भारत के संदर्भ में जो मुद्रास्फीति है, मुद्रास्फीति, भारत के संदर्भ में मुद्रास्फीति को समझने का प्रयास करेंगे। तो ये टॉपिक रहेगा हमारा कि <clears throat> किस प्रकार से मुद्रास्फीति को हम समझने का वो देखेंगे। अब यहाँ पर हमने बात करी थी मुद्रास्फीति क्या है और किस प्रकार से हमने एक एग्जाम्पल से समझा कि भाई मुद्रास्फीति क्या है कि रुपए की क्रय करने की शक्ति जब कम हो जाती है या फिर जो महंगाई है उसी को अपन मुद्रास्फीति कहते हैं। अब यहाँ पर जो मुद्रास्फीति को अपन कंट्रोल करेंगे, मान लो मुद्रास्फीति किसी भी अर्थव्यवस्था में मुद्रास्फीति बनी हुई है, महंगाई बनी हुई है, तो महंगाई बनी हुई है तो लोगों के पास पैसा क्या है, कम है। मान लो ये economy है, ये है economy. अब economy में अपन को कुछ खरीदना है तो क्या देना होगा? पैसा देना होगा। अब लोगों के पास जो है, लोगों के पास पैसा क्या है? कम है, तो वो चीज़ों को खरीद नहीं पाएंगे, और चीज़ों को खरीद नहीं पाएंगे तो जो सरकार है, सरकार जब इन लोगों को कम कीमत पर वस्तुएं व सेवाएं उपलब्ध करवाएगी। क्या क्या उपलब्ध कराएगी? वस्तुएं और सेवाएं। तो इन लोगों का भी काम हो जाएगा, कम पैसा है और साथ में वस्तुएं सेवाएं भी इनको मिल जाएगी। तो इसी को हम पीडीए सिस्टम में समझने का प्रयास करेंगे। और यहाँ पर राज्य किस प्रकार की भूमिका निभा रहा है, इन सबसे एक कल्याणकारी राज्य की भूमिका निभा रहा है। कल्याणकारी राज्य, कल्याणकारी राज्य की एक अवधारणा है कि सरकार द्वारा किया गया कोई भी ऐसा कार्य जिसे जनता के हितों में जो कार्य होता है, जनता की जो भलाई होती है, उसी को हम कल्याणकारी राज्य की अवधारणा में समझते हैं। अब यहाँ पर बात यह है कि कल्याणकारी राज्य क्या हमारे संविधान में भी ऐसी कोई भूमिका है? तो प्रस्तावना की बात करें तो प्रस्तावना में तीन प्रकार के न्याय की बात करी गई है। तीन प्रकार के न्याय में हम देखें तो एक प्रकार का जो न्याय है वो किस प्रकार का न्याय है? वो है सामाजिक न्याय, एक है राजनीतिक न्याय और तीसरा है आर्थिक न्याय। तो सरकार का जो प्रस्तावना में जो लक्ष्य दिए गए हैं वो लक्ष्य हैं सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय। तो सामाजिक न्याय किस प्रकार से प्राप्त हो सकता है किसी भी समाज में? कि जब समाज में समानता हो, गैर बराबरी ना हो, ठीक है, लोगों के बीच समानता के साथ साथ उनको पर्याप्त स्वतंत्रता हो, ठीक है, उनको जीने की शिक्षा का अधिकार हो, शिक्षा का अधिकार हो, ठीक है, उनके जीवन स्तर को ऊपर उठाने का प्रयास किए जाए, तो ये सब क्या है, सामाजिक न्याय की अवधारणा को सुनिश्चित करता है। उसी तरह आर्थिक न्याय किस प्रकार से हो गया कि लोगों का जो आय का स्तर है उनमें समानता हो, और आय के स्तर में अगर असमानता होगी तो लोग सरकार द्वारा जो गरीब लोग हैं उनको कुछ पैसा उपलब्ध कराया जाए, कुछ आर्थिक सुविधाएं उपलब्ध कराई जाएगी। उसके साथ ही बहुत सारी जैसे <clears throat> बहुत सारी योजनाएं सरकार द्वारा चलाई गई, जैसे इंदिरा रसोई योजना की बात करें, ठीक है, इंदिरा रसोई योजना के साथ साथ मिड डे मील का जो प्रोग्राम है स्कूली से बच्चों को कुपोषण से बचाने के लिए, ठीक है, और उसके साथ ही बहुत सारी चीज़ें, रोजगार गारंटी अधिनियम, जो किसानों को सम्मान निधि दी जाती है 6000 रुपये जो किस्तों में दिए जाते हैं किसानों को, तो ये सब जो पैसा सरकार दे रही है ये किसको सुनिश्चित कर रही है, आर्थिक न्याय की अवधारणा को सुनिश्चित कर रही है। तो आर्थिक न्याय में आय के स्तर में जो असमानता है उनको कम करने का सरकार प्रयास करती है। तो इस तरह से कल्याणकारी राज्य की क्या हमने बात करी। तो अब इसमें बात जब mudraspiti की हम कर रहे हैं तो mudraspiti को जब हम समझें तो mudraspiti जो है इसके कारण क्या क्या हो सकते हैं।
इसके कारण क्या हो सकते हैं कि जैसे मान लो कि अगर अर्थव्यवस्था में मांग में वृद्धि हो गई, क्या वृद्धि होगी अर्थव्यवस्था में? मांग, क्योंकि लोग काफ़ी ज़्यादा हैं, हमारे जो इंडिया है इसकी पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है, तो अगर मांग में वृद्धि होगी तो कोई वस्तु की अगर मांग में वृद्धि होगी तो जो economy का सिद्धांत है कि जब मांग में वृद्धि होगी तो उसके मूल्य में वृद्धि हो जाएगी, तो मांग में वृद्धि के साथ मूल्य में वृद्धि होगी और इसी को कारण mudraspiti बढ़ने की संभावना रहती है। तो इस तरह की mudraspiti को बोलते हैं मांग जनित mudraspiti. किस प्रकार की mudraspiti? मांग जनित mudraspiti. तो मांग जनित mudraspiti है जब किसी भी चीज़ में वृद्धि हो रही है। अब mudraspiti की जब स्थिति बहुत अधिक हो जाती है, जैसे मान लो अगर अपन बात करें कि mudraspiti की ऐसी समस्या हो गई कि लोगों में जैसे खाने को ही नहीं मिल रहा है, खाने को किस प्रकार नहीं मिल रहा है, जैसे फिर लोगों को क्या है पर्याप्त मात्रा में पैसा उपलब्ध कराना पड़ेगा, क्योंकि अगर मांग में वृद्धि होगी तो वैल्यू में वृद्धि हो जाएगी और जब उसकी कीमतें बढ़ेगी तो किसी भी व्यक्ति को पैसे की उपलब्धता सुनिश्चित करनी होगी। तो इस प्रकार से उनको जो सैलरी अपन किसी भी एम्प्लॉय को मंथली देते हैं वो सैलरी अपन को 7-7 दिन या 15-15 दिन के आधार पर उपलब्ध करानी पड़ेगी। जैसे अमेरिका में कभी कभी क्या होता है, जब mudraspiti की स्थिति आ जाती है तो वहाँ पे सैलरी जो एम्प्लॉय है उनको पैसा उपलब्ध कराने के लिए कभी 15 दिन के आधार पर उनको सैलरी उपलब्ध करवा दी जाती है। तो इस प्रकार से ये है मांग जनित mudraspiti कि जब अर्थव्यवस्था में मांग में वृद्धि होती है। अब मांग में वृद्धि होगी तो अब यहाँ पर अर्थव्यवस्था में मांग में वृद्धि क्यों हो रही है इसके बारे में भी हम समझेंगे। और दूसरी जो mudraspiti है, जैसे मान लो कोई वस्तु है उसका जो मूल्यवर्धन हो रहा है, मूल्यवर्धन का एक और तरीका हो सकता है कि जो ये वस्तु है इसका जो बनाने के लिए जो चीज़ें लगती है उनमें वृद्धि हो जाए, मतलब लागत में वृद्धि हो जाए। जैसे मान लो जो कर्मचारी इस किसी फैक्ट्री में काम करके किसी वस्तु को बना रहे हैं तो उनका वेतन बढ़ जाए, ठीक है, वो हड़ताल पर चले जाएं, या फिर वस्तु आयातित हो रही है तो आयात में कीमतों में वृद्धि हो जाए। तो इस तरह की जो mudraspiti होती है इसको बोलते हैं लागत जन्य mudraspiti, लागत जन्य mudraspiti. तो दो तरह के कारण हो सकते हैं, एक तो मांग जनित, मांग के कारण जो mudraspiti उत्पन्न होती है, और एक होती है लागत के कारण जो mudraspiti उत्पन्न होती है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं टॉपिक कौन सा, mudraspiti. तो इसमें हम कुछ चीज़ें लिखेंगे उसके बाद आगे बढ़ेंगे। तो टॉपिक है mudraspiti. तो सबसे पहले हमारा टॉपिक रहेगा mudraspiti की, इसमें हम समझेंगे कि mudraspiti क्या है। तो mudraspiti क्या है कि वस्तुओं और सेवाओं के मूल्य में होने वाली वृद्धि, मूल्य में होने वाली होने वाली स्थायी व अस्थायी वृद्धि, जिससे क्या होता है, मुद्रा की क्रय करने की शक्ति कम हो जाती है, जिससे रुपए या फिर मुद्रा की क्रय शक्ति कम हो जाती है, mudraspiti कहा जाता है, mudraspiti कहा जाता है। ठीक है, तो रुपए की क्रय करने की शक्ति क्या हो गई, कम हो गई। अब mudraspiti की जो गणना करते हैं, mudraspiti की गणना हम करेंगे और साथ में इसके कौन कौन से कारण हैं, ठीक है, तो ये सब बातें हम करेंगे। और यहाँ पर हम बात करें तो हमने दो तरह की mudraspiti की बात करी थी कि एक तो मांग जनित mudraspiti, तो मुद्रा स्फीति के कारण, तो mudraspiti के कारणों की बात करें तो जो पहला कारण है वह है मांग जनित मुद्रा स्फीति, मांग जनित mudraspiti या फिर मांग जनित मतलब demand pull inflation, demand pull inflation. तो मांग जनित mudraspiti में हमने क्या बात की कि अर्थव्यवस्था में वस्तुओं की या सेवाओं की मांग में वृद्धि होती है। तो इसमें क्या होता है कि अर्थव्यवस्था में मांग में वृद्धि होना, वृद्धि होती है। तो अर्थव्यवस्था में किसमें वृद्धि हो रही है? वस्तुओं की और सेवाओं की जो मांग है उनमें वृद्धि हो रही है। वस्तु या फिर जो सेवा है उनके मांग में वृद्धि हो रही है। अब इस मांग में वृद्धि के कारण क्या हो सकते हैं? अगर कोई भी व्यक्ति है उसकी मांग में वृद्धि क्यों होगी? अगर उसके पास पैसा आ जाए तो पैसा कैसे आएगा उसके पास? या तो उसको पैसा कहीं से मिले, तो किससे मिलेगा उसको पैसा? इनकम से मिलेगा। अगर वो सैलरीड एम्प्लॉय है तो अगर उसमें उसकी आय में वृद्धि होती है, कोई भी कारण यहाँ पे ले सकते हैं जिससे उसके पास पैसा आए। दूसरा, उसके पास पैसा कैसे आ सकता है कि सरकार अपना व्यय बढ़ा रही है, सरकार द्वारा व्यय में वृद्धि।
व्यय में वृद्धि। सरकार द्वारा व्यय में वृद्धि को इस प्रकार समझो कि जैसे मान लो कोई भी अर्थव्यवस्था है, तो अर्थव्यवस्था में कोई भी काम हो रहा है, जैसे मान लो रोड कंस्ट्रक्शन का काम हो रहा है, तो रोड कंस्ट्रक्शन में जो मजदूर लोग हैं, तो जब रोड कंस्ट्रक्शन का काम चलेगा तो मजदूरों को क्या उपलब्ध होगा, पैसा उपलब्ध कराया जाएगा, इनको सैलरी दी जाएगी पैसे के रूप में। तो मजदूरों के बाद जब पैसा आएगा तो वो मार्केट में जाके वस्तुओं का उपभोग करेंगे, और वस्तुओं का जब उपभोग करेंगे तो ये जितना ज़्यादा अर्थव्यवस्था में पैसा आएगा, पैसा किस प्रकार आएगा, क्योंकि मान लो रोड कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है, कहीं फ्लाईओवर का काम चल रहा है, कोई हॉस्पिटल निर्माण हो रहा है, ठीक है, कोई भी अवसंरचना सरकार के द्वारा निर्मित की जा रही है, तो सरकार द्वारा वहाँ पर काम करने वाले लोगों को पैसा उपलब्ध कराया जाता है, और पैसा उपलब्ध करवाया जाता है तो वो लोग जब पैसा आएगा अर्थव्यवस्था में तो उस किस में वृद्धि करेंगे, मांग में वृद्धि करेंगे। अच्छा, यहाँ पे एक चीज़ आती है मांग, एक शब्द आता है मांग। तो मांग क्या होती है? अगर अपन मांग को देखें कि मांग होती क्या है एक्चुअली, तो मांग क्या है कि किसी वस्तु को खरीदने की जो इच्छा है वो मांग कहलाती है। जैसे किसी वस्तु को खरीदने की इच्छा, किसी वस्तु को खरीदने की इच्छा, ये क्या है, मांग है। अब मांग का भी एक इफेक्टिव वर्जन है जिसको हम बोलते हैं प्रभावी मांग। क्या है? प्रभावी मांग। प्रभावी मांग क्या है कि जब मेरे को किसी चीज़ की आवश्यकता है तभी मैं उसको खरीदूं तो उसको बोलते हैं प्रभावी मांग। मुझे उसकी आवश्यकता नहीं है तो मैं अननेसेसरी उस चीज़ को नहीं खरीदूंगा। तो प्रभावी मांग क्या है कि आवश्यकता होने पर किसी वस्तु की खरीद करना प्रभावी मांग कहलाता है। तो ये जो लोग हैं जिनके पास अर्थव्यवस्था में पैसा आ जाएगा तो ये वस्तुओं और सेवाओं की मांग में वृद्धि होगी, और उसी से क्या होगा कि जैसे मान लो किसी के पास पैसा आया तो विंडो शॉपिंग पे चला गया, वहाँ पर जाके उसने कोई ड्रेस ले ली, कुछ भी ले लिया। तो जब वेतन मिलेगा किसी को तो वेतन के दो तरीके अपन ने बात करें कि एक तो सैलरीड एम्प्लॉय है जिसको वेतन मिल रहा है, एक सरकार द्वारा जो व्यय किया गया उससे जो वेतन प्राप्त हो रहा है। तो जो पब्लिक सरकार द्वारा व्यय को क्या बोलेंगे, public expenditure, public expenditure, public expenditure, ठीक है। अब सरकार द्वारा व्यय जरूरी नहीं किसी काम पर ही हो, सरकार द्वारा किसी को सब्सिडी दी जा रही है, कुछ जैसे सम्मान निधि के तौर पर पैसा दिया जा रहा है, जीवन स्तर में सुधार के लिए पेंशन दी जा रही है, तो ये भी क्या है, सरकार का खर्चा ही है, तो ये भी पब्लिक एक्सपेंडिचर था। इस तरह से सरकार द्वारा व्यय में जो वृद्धि की जाती है उसका भी एक कारण है मांग जनित mudraspiti को बढ़ाने का। इसमें जो तीसरा कारण है वो हम समझें कि अगर मान लो किसी देश में जनसंख्या है 100 करोड़, 100 करोड़ जनसंख्या है, और किसी देश की जनसंख्या है 150 करोड़, तो या जहाँ पर ज़्यादा लोग होंगे वहाँ पर मांग अधिक होगी। तो जनसंख्या जो है एक महत्वपूर्ण कारक है, जनसंख्या में बढ़ोतरी भी एक महत्वपूर्ण कारक है जो किसको बढ़ाती है, मांग जनित mudraspiti को बढ़ाती है। तो mudraspiti के कारणों की बात करें तो दो कारणों की बात करें हम, एक तो मांग जनित mudraspiti और एक है लागत जनित mudraspiti. तो मांग को हमने देखा कि मांग में वृद्धि किस प्रकार हो सकती है।
अब जो दूसरी प्रकार की मुद्रास्फीति है वो है लागतजन्य मुद्रास्फीति या फिर कॉस्ट पुल, लागत यानी कॉस्ट पुश inflation. अब कॉस्ट पुश inflation को हम कैसे समझे कि <clears throat> कोई भी वस्तु की जो लागत है उसमें वृद्धि हो जाती है। तो अर्थव्यवस्था में लागत में अगर वृद्धि हो जाती है तो वस्तुओं व सेवाओं की लागत में वृद्धि होना। अब इसके भी कुछ कारण होंगे। इसके क्या कारण हो सकते हैं कि किसी भी वस्तु और सेवाओं की लागत में वृद्धि क्यों हो रही है। या तो जो कोई वस्तु है, मान लो ये कोई वस्तु है और ये दूसरे देश से आयात हो रही है, दूसरे देश से आयात हो रही है, और मैंने इस वस्तु का क्या कर लिया, उपभोग किया। तो पहले मान लो ये 10 रुपये की आ रही थी, अब कुछ टाइम बाद मैं देख रहा हूँ ये 15 रुपये की आ रही है। तो 15 रुपये, 10 से 15 रुपये होने का कारण क्या है? या तो इस वस्तु का जो आयात शुल्क है, आयात शुल्क उसमें वृद्धि हो गई हो, या फिर आयात शुल्क ना वृद्धि होकर यहाँ पे जो जिस देश से आ रही है उसने इसकी कीमत बढ़ा दी हो, ठीक है। या फिर ये हो सकता है कि कोई वस्तु अगर मैंने परचेज करी है, ठीक है, तो परचेज करी है तो इसको जो रॉ मटेरियल इसमें लग रहा है, जो इसको बनाने में रॉ मटेरियल लग रहा है, उसकी लागत में वृद्धि हो गई हो, ठीक है। जैसे मान लो <clears throat> मैंने प्रोटीनेक्स खरीदा दुकान से, तो प्रोटीन किससे बनेगा, गाय के दूध से बनेगा या भैंस के दूध से बनेगा। तो दूध से मान लो दूध की अगर दूध के लागत, दूध के दाम में अगर वृद्धि होगी तो प्रोटीन की भी वृद्धि, प्रोटीन में भी क्या है अपन को वृद्धि देखने को मिलेगी, तो जो लागत है वो बढ़ जाती है। तो लागत बढ़ने का एक कारण तो ये हो गया कि जो आयात की गई वस्तुएं हैं, आयात की गई वस्तुओं की कीमत बढ़ जाना, कीमत बढ़ जाना। अब वो किस प्रकार बढ़ सकती है, या तो आयात शुल्क कस्टम ड्यूटी ज़्यादा लग गई हो, या फिर उसका जो रॉ मटेरियल है वो महंगा हो गया हो। दूसरा एक और कारण हो सकता है कि कोई भी वस्तु की कीमत किस प्रकार बढ़ सकती है कि अगर मान लो सारे कर्मचारी हड़ताल कर दें, हड़ताल हो जाए, तालाबंदी हो जाए, तो हड़ताल हो जाए। जैसे अगर मान लो कि कोरोना का जो समय था, तो कोरोना समय में क्या हुआ कि सरकार ने जैसे एक नारा दिया था कि आपदा को अवसर में बदलो, आपदा को अवसर में बदलो। अब इसका फ़ायदा बहुत सारे लोगों ने बहुत उठाया। किस तरह फ़ायदा उठाया, जैसे मैंने भी देखा कि बहुत सारे लोग जो भी तंबाकू गुटखा वगैरह खाते हैं, तो जो विमल या फिर श्री जो इनके पैकेट आते हैं, इनकी कीमतें बहुत ज़्यादा हो गई थी। और इन्हीं लोगों ने क्या है, इनकी कीमत इसलिए ज़्यादा कर दी क्योंकि इनकी उपलब्धता कम थी। तो उपलब्धता कम क्यों है, क्योंकि इनका प्रोडक्शन नहीं हो रहा था, क्योंकि उस टाइम में फैक्ट्रियाँ बंद थी। तो हड़ताल या तालाबंदी जब हो जाएगी, तब भी इनमें जो है लागत क्या है बढ़ जाती है, तब भी क्या है सॉरी इनकी जो इनका मूल्य है उनमें वर्धन हो जाता है। तो आपदा को अवसर में बदला किन लोगों ने, जिन्होंने बहुत सारे गलत चीज़ें जैसे शराब हो गई या फिर बहुत सारी चीज़ों का गलत। और जब कोरोना का दौर खत्म हुआ तो सरकार में देखो कि सबसे ज़्यादा रेवेन्यू शराब से ही आता है, तो सबसे पहले लोगों जो सरकार ने शराब के ठेके खोलना चालू किया, तब जाके क्या है कि अर्थव्यवस्था वापस सुधरी। तो कोरोना का जो दौर था, हालांकि काफ़ी गंभीर चीज़ें हुई, जैसे बहुत सारे कालाबाजारी हुए, ऑक्सीजन जो सिलेंडर है वहाँ की काफ़ी कालाबाजारी हुई। तो उन लोगों ने, अब बहुत सारी न्यूज डेली आती थी तो हम भी देखते थे। तो आयात की गई वस्तुओं की कीमत बढ़ जाना या फिर हड़ताल हो जाना, तालाबंदी हो जाना, इसका जो अभी हमने कोरोना के टाइम पे उदाहरण देखा ही सही। उसके साथ ही जो है कि जो इसकी पूर्ति का प्रबंधन जो है वो बाधित हो जाए, पूर्ति का प्रबंधन बाधित हो जाए। पूर्ति का प्रबंधन बाधित का क्या मतलब है कि जैसे मान लो यहाँ पर फैक्ट्री है, ठीक है, दिल्ली में फैक्ट्री है, दिल्ली से राजस्थान में माल आ रहा है, तो राजस्थान में माल कब आएगा, जब यहाँ पर परिवहन की सुविधा होगी। तो परिवहन की सुविधा मान लो बाधित हो गई किसी कारणवश, तो ये माल यहाँ नहीं आ पाएगा, और माल नहीं आ पाएगा तो पूर्ति का प्रबंधन बाधित, कोई भी कारण हो सकता है पूर्ति के प्रबंधन बाधित होने का, तब भी उस जिसकी जो लागत है वो, अब मान लो परिवहन का जो जहाँ पे जो कॉन्ट्रैक्टर था वो लेके नहीं जाता था, तो किसी और कॉन्ट्रैक्टर से बात की हमने कि भाई इस सामान को यहाँ फैक्ट्री से यहाँ ले जाना है, तो वो मान लो ज़्यादा कीमत मांगेगा तो वैसे भी लागत बढ़ जाएगी। तो ये कुछ कारण है कि जिनमें कीमतें में वृद्धि हो सकती है। और क्या हो गया, जैसे मान लो कि कोई फैक्ट्री है जो किराए पे काम कर रही है, तो वहाँ पर रेंट बढ़ जाना, किराए में वृद्धि हो जाना, ठीक है। मान लो किसी ने लोन लेके कुछ फैक्ट्री चालू की है तो उसमें लोन के ब्याज की किस्त बढ़ जाना, तो ब्याज वो चुका रहा उसकी किस्त बढ़ गई, ठीक है। जो मजदूरी वो लोगों को दे रहा है तो मजदूरी बढ़ गई, लोग मजदूरी ज़्यादा मानने लग गए। तो उस तरह से लागत जन्य mudraspiti के और भी कई कारण हो सकते हैं जहाँ से लागत में किसी भी चीज़ में लागत की किसी भी कारण से वृद्धि हो जाए। तो दो तरह की mudraspiti के कारण हो सकते हैं, एक तो मांग जनित mudraspiti और एक है लागत जनित mudraspiti. तो ये दो कारण हैं mudraspiti के बढ़ने के।
अब मुद्रास्फीति मान लो बढ़ रही है, हमने देखा कि मुद्रास्फीति बढ़ी। अब मुद्रास्फीति बढ़ी तो अब यहाँ पर दो चीज़ें हैं कि मुद्रास्फीति बढ़ेगी तो जो उत्पादक वर्ग है, मुद्रास्फीति बढ़ गई मान लो, तो मुद्रास्फीति तो जब ये बढ़ी तो जो उत्पादक वर्ग है, उत्पादक वर्ग ने क्या बनाया, उत्पाद बनाया। अब उत्पाद जब बनाया इसने, तो जब मुद्रास्फीति बढ़ी तो उत्पाद का इसको मूल्य क्या मिलेगा, अधिक मिलेगा। तो मूल्य अधिक मिलेगा तो उत्पादक वर्ग को तो हमेशा क्या होगा, फायदा होगा, उत्पादक वर्ग को हमेशा फायदा होगा। और जो वेतन भोगी है, वेतन भोगी कोई कर्मचारी हो गया मान लो, तो इसके पास तो एक निश्चित वेतन आती है, इसके पास क्या है, एक निश्चित वेतन है। तो इसको पहले जिस वस्तु का मान लो 10 रुपया देना पड़ रहा था, अब इसको 20 रुपया देना पड़ रहा है, तो इस पे इसको क्या हुआ, नुकसान हुआ, इसको क्या हुआ, नुकसान हुआ। तो वेतन भोगी पर तो इसका नकारात्मक प्रभाव पड़ा, जबकि जो उपभोक्ता उत्पादक वर्ग है उस पर इस पर सकारात्मक प्रभाव पड़ रहा है। ठीक है, मान लो ऋणदाता है, किसने ऋण दिया है, तो ऋण दिया है तो मान लो कि इसने ऋण दिया है, मान लो किसी को 1 लाख रुपए दिए हैं। ठीक है, अब 1 लाख रुपए में अभी मान लो इसके पास 1 लाख रुपए होते तो ये उनसे क्या है कि जो वस्तुएं या सेवाएं, मान हम क्या बात कर रहे हैं कि जो रुपए की क्रय करने की शक्ति क्या हो रही है, कम हो रही है। रुपए की क्रय करने की शक्ति अगर कम हो रही है तो इसको अभी क्या है कि जिसको इसने ऋण दे दिया किसी को 1 लाख रुपए, ठीक है, अब इसकी रुपए की क्रय करने की क्षमता कम हो गई, तो जो ऋण देने वाला व्यक्ति है वो घाटे में रहता है। किसमें रहेगा ये, घाटे में रहेगा। और जो ऋणी व्यक्ति है वो फायदे में रहेगा। ऋणी व्यक्ति किसमें रहेगा, फायदे में रहेगा, क्योंकि अभी पैसे की वैल्यू क्या है, बढ़ चुकी है, पैसे की वैल्यू क्या है, बढ़ चुकी है। तो इस तरह से ये कुछ प्रभाव हैं जो हम देखते हैं कि, और मान लो बचत की बात करें, कोई सेविंग कर रहा है, कोई सेविंग कर रहा है तो सेविंग तो उसकी निश्चित है, निश्चित सेविंग वो कर रहा है, और मार्केट में वस्तुओं की कीमत क्या बढ़ गई, ज़्यादा हो गई, तो ज़्यादा हो गई तो इस पर भी क्या है, बचत करने वाले व्यक्ति पर भी नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। तो हमारा जो एक <clears throat> ये टॉपिक था मुद्रास्फीति, तो मुद्रास्फीति में हमने इसके प्रभावों की बात करें, बचत पर क्या प्रभाव, ऋणी व्यक्ति पर, किसानों पर, वेतनभोगी पर, निवेश पर या वेतनभोगी पर, तो इनके प्रभावों को भी अपन यहाँ पे देख लेते हैं। तो टॉपिक रहेगा मुद्रास्फीति के प्रभाव, इफेक्ट्स ऑफ inflation.
inflation. तो inflation के क्या क्या प्रभाव पड़ते हैं वो अपन को देखने की ज़रूरत है। अब यहाँ पर देखें इनके प्रभावों के, तो हमने दो तरह की यहाँ पर <clears throat> बात करी कि जनसंख्या वृद्धि और ब्याज की दरें, इन सब से अपन ने बात करी कि भाई ये क्या क्या कारण है मांग जनित mudraspiti और लागत जनित mudraspiti. अब इनके जो प्रभाव हैं इनमें बात करें तो पहला जो प्रभाव है वो है, मान लेते हैं उत्पादक वर्ग पर, उत्पादक वर्ग पर प्रभाव, उत्पादक वर्ग पर प्रभाव। तो उत्पादक वर्ग पर प्रभाव की बात करें तो उत्पादक वर्ग को इसमें क्या होगा, फायदा होगा। फायदा क्यों होगा? क्योंकि ये उत्पादक वर्ग है और उत्पादक वर्ग को जो इसका उत्पादन है उसका पैसा जो है वो अच्छा खासा मिल जाएगा। तो उत्पादक वर्ग पर इसका क्या प्रभाव पड़ता है, सकारात्मक प्रभाव पड़ता है। ठीक है, उत्पादक वर्ग पर क्या प्रभाव पड़ता है, सकारात्मक प्रभाव इसका पड़ता है। और उत्पादक वर्ग में किसान भी आ जाता है, तो किसान को भी यहाँ पे लिख सकते हैं, <clears throat> किसान पर प्रभाव। तो <clears throat> इसमें लिखते हैं कि उत्पादक वर्ग पर या किसानों पर mudraspiti का अनुकूल प्रभाव पड़ता है, अनुकूल प्रभाव पड़ता है, क्योंकि वस्तुओं की कीमतों में वृद्धि होती है। तो कीमतों में वृद्धि होगी तो उत्पादक वर्ग को क्या है, उस पर अनुकूल प्रभाव पड़ेगा या फिर सकारात्मक प्रभाव पड़ेगा। दूसरा जो वर्ग है वो है बचत पर बात करें तो लोगों की जो बचत है उस पर क्या प्रभाव पड़ेगा, <clears throat> तो बचत पर नकारात्मक प्रभाव पड़ता है, नकारात्मक या फिर प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है, प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है। ठीक है, उसके बाद तीसरा पॉइंट है ऋणदाता पर, तो रुपए या फिर मुद्रा की क्रय शक्ति या फिर क्रय क्षमता कम हो जाती है, इसलिए ऋणदाता पर नकारात्मक प्रभाव पड़ता है व ऋणी व्यक्ति पर, जो ऋण लेने वाला है, ऋणी व्यक्ति पर सकारात्मक प्रभाव पड़ता है, सकारात्मक प्रभाव पड़ता है। उसके बाद बात करें एक और है वेतन भोगी पर। वेतन भोगी जो कर्मचारी है, सैलरीड एम्प्लॉय जो है, सैलरीड पर्सन। अब सैलरीड पर्सन के साथ क्या होता है कि जब इसकी सैलरी आती है तो हालांकि गवर्नमेंट इनको महंगाई भत्ता देती है, फिर महंगाई भत्ते की जो कीमत, जो महंगाई भत्ता होता है वो इतना अधिक नहीं होता जितना inflation जो है वो बढ़ती है। तो इनको भी क्या है, नकारात्मक प्रभाव इनके ऊपर भी पड़ता है। तो इन पर mudraspiti का प्रतिकूल प्रभाव देखने को मिलता है। ठीक है, देखने को क्यों मिलता है? क्योंकि महंगाई भत्ता जो इनको दिया जाता है, वैसे इनको महंगाई भत्ता जो है वो सीपीआई के आधार पर, जो औद्योगिक श्रमिक उपभोक्ता मूल्य सूचकांक है उसके आधार पर दिया जाता है। पर क्या है कि इनकी जो महंगाई भत्ते में जो सरकार द्वारा या फिर कोई भी इंस्टीट्यूशन है उसके द्वारा जो वृद्धि की जाती है वो इतनी अधिक नहीं होती जो किसको और टेक कर सके inflation को। तो mudraspiti का प्रतिकूल प्रभाव इनको ऊपर भी देखने को मिलता है, क्योंकि एक निश्चित वेतन है इनकी और उनकी निश्चित वेतन है तो उसमें इतना अधिक उछाल नहीं आता है जितना उछाल mudraspiti में आता है। तो ये कुछ चीज़ें हैं कि इसमें क्या क्या प्रभाव अपन को देखने को मिल सकता है। तो ये प्रभाव है। अब यहाँ पर जो बातें करी अपन ने mudraspiti के बारे में, एक तो अपन ने इसको समझा कि ये क्या है, ठीक है। इसके दो कारण अपन ने देखे, एक तो मांग जनित mudraspiti, एक लागत जनित mudraspiti, ठीक है। और इनके ये प्रभाव जो है ये अपन ने देखे, ठीक है। अब अपन देखेंगे इसकी गणना किस प्रकार की जाती है और इसके कौन कौन से प्रकार है और सरकार द्वारा या फिर economy में इसके नियंत्रण के क्या क्या उपाय है। तो इन सबको क्या है कि अब हम नेक्स्ट क्लास में देखेंगे। तो आज के लिए इतना ही रहने देते हैं, आगे बात करेंगे और भी टॉपिक इससे रिलेटेड। तो thank you साथियों।